प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में तीन ट्रेंडिंग स्टॉक को डिस्कस करेंगे, जहां दो स्टॉक मोमेंटम ट्रेडिंग के लिए बेटर दिख रहा है शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए, और एक स्टॉक इन्वेस्टमेंट के लिए बेटर दिख रहा है। तो ये तीनों स्टॉक को डिस्कस करेंगे कि कहाँ क्या पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी जो है ट्रेड करने के दिख रहे हैं। कल मैंने आपके साथ 12 स्टॉक साझा करा, 12 स्टॉक हमने आपके साथ शेयर करें जहां मल्टी ईयर breakout होते दिख रहा है। तो बिल्कुल ऐसा गलती नहीं करेंगे कि सभी स्टॉक में से 10-10 20-20 क्वांटिटी खरीद लिया और ट्रेड करने लग गए। उस 12 स्टॉक को शेयर करने का मेरा मकसद ये था कि आप उसका वॉच लिस्ट बनाएं और उसको आप इंडिविजुअली, फिर उसको वॉच लिस्ट बनाने के बाद आप इसके पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी जहां अपॉर्चुनिटी आपको दिखे उसको ग्रैब करने की कोशिश करें, क्योंकि जब तक सिलेबस नहीं होगा आपके टॉप करने के चांसेस नहीं होंगे। जब कोई एग्जाम भी होता है तो उसका सिलेबस होता है, तो शेयर बाजार में भी सस्टेनेबिलिटी प्रॉफिट अगर आपको जनरेट करने हैं तो उसके लिए आपके पास एक वॉच लिस्ट होना चाहिए। तो मोमेंटम स्टॉक जो 12 थे वो हमने कल आपके साथ शेयर करें, दोस्तों में भी उस स्टॉक के लिस्ट को साझा करें, ताकि हमारा जो मकसद है इंडिया के सभी रिटेल इन्वेस्टर को गलत ट्रेड से बचाना, उसका सहयोग मिल सके। दूसरी बात, आज जो दो स्टॉक डिस्कस करेंगे उसमें दो मोमेंटम है और एक इन्वेस्टमेंट के पर्पज से है। और बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आप मुझे ब्लाइंडली फॉलो करें, आप खुद को एनालाइज करें, अगर मेरे व्यूज आपको अग्रीड करें तभी पोजीशन लेंगे, या बिल्कुल इन्फ्लुएंस होकर के तुरंत खरीदने से बचेंगे। तीसरी बात, इस समय बाजार ऑल टाइम हाई पे है, लोग प्रॉफिट बुकिंग करने से बचते हैं, लगता है कि अरे कल कर लूंगा, परसों कर लूंगा, तरसों कर लूंगा, और ठीक इसका अपोजिट होता है बियरिश मार्केट में, गिरते हुए बाजार में, कि लोग खरीदने से डरते हैं कि 2% नीचे खरीद लूंगा, 2% नीचे खरीद लूंगा। गिरते बाजार में क्या होता है कि जब आप 2% 2% और गिरने के चक्कर में खरीदने के लिए वेट करते हैं तो वो स्टॉक वहां से भागता है और ऑल टाइम हाई को टच करता है। ठीक वैसे ही अभी बुल रन है, अगर आपने इन्वेस्टमेंट करे हैं तो ठीक है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए कोई इन्वेस्टमेंट है और अगर आपका टारगेट अचीव हो चुका है तो या तो उसमें स्ट्रिक्ट एसएल को फॉलो करें या एग्जिट लें, क्योंकि ये ऐसा मार्केट है जहां सभी बाजार बढ़ रहा है, हम प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना चाहते हैं। लेकिन ऐसे स्टॉक में जब आप फंसेंगे तो आपको एक्सीडेंटल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना होगा। तो अब बहुत समय नहीं खराब करते हुए आगे बढ़ेंगे। इससे पहले अगर आप बाजार के लर्निंग्स को सीखना चाहते हैं, हमारे दिए गए स्टॉक सजेस्टेड स्टॉक में आपको दिलचस्पी है कि मैं कैसे एनालाइज करता हूं, उसकी एक्यूरेसी कैसे इतनी बड़ी है, इतनी अच्छी है, इतनी हिट करती है, आप खुद लर्निंग करना चाहते हैं तो हमारे मास्टर क्लास को आप जरूर ज्वाइन करें। तो आगे बढ़ें, सबसे पहला स्टॉक का जो नाम आता है वो है H D F C life. H D F C life के मैंने मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट को ओपन कर रखा है। मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट में देखें तो इस समय ये अपने रेजिस्टेंस और नीचे के जो सपोर्ट देखेंगे, ये सपोर्ट, ये पूरा रेंज है। लिस्टिंग के बाद से ही ये स्टॉक एक रेंज में फंसा, यहाँ देखेंगे एक रेंज में फंसा और ये रेंज फाइनली ब्रेकआउट होते दिख रहा है। लगभग दो तीन चार साल का ब्रेकआउट है। अब ऐसे में पॉसिबिलिटी क्या होती है कि ये जो डेप्थ है, ये जो डेप्थ है, ये डेप्थ हमारा टारगेट निकल करके आ सकता है, ये टारगेट निकल करके आ सकता है। जो टारगेट प्रोबेबिलिटी कितना दिख रहा है, 950 प्लस का टारगेट हमको दिख रहा है। अब इसी स्टॉक को मैं आपको एक बार जो लाइन चार्ट है वहां पे दिखाता हूं ताकि आप बेहतर दिखेंगे। अब यहाँ लाइन चार्ट में इस स्टॉक को देखें सिंपली, बिल्कुल आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सिंपली समझेंगे कि लाइन चार्ट में देखेंगे कि कैसा टेक्निकल ट्रेंड दिख रहा है। ऊपर का रेजिस्टेंस आप यहाँ देखेंगे, ये लगभग लगभग 1722 का है, कितना का है, 722 का है। और नीचे ये सपोर्ट देखेंगे, ये वाला क्या है, ये यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया। अब ये 722 के ऊपर वन साइडेड ट्रेंड हो सकता है, जहां प्रोबेबिलिटी हमने 950 तक के लेवल्स के देखें। अगर इस स्टॉक में वीकनेस या इनवैलिड व्यू की बात की जाए तो ये जो हमारा जोन है, ये जोन सिंपली देखेंगे, ये जो हमारा जोन है ये सपोर्ट है, यानी अगर ये स्टॉक 640 को तोड़ता है तो हमारा व्यू इनवैलिड होगा। अगर 640 नहीं टूटता है तो ये ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट है और यहां से ये ट्रेंड कंटिन्यू ऊपर के तरफ दिख सकता है। मोमेंटम के लिए one of the best trending stock हो सकता है। और दूसरा स्टॉक है bajaj finserv. ये दोनों ही स्टॉक हमने क्वालिटी स्टॉक उठाए हैं कि अगर आप इस स्टॉक में फंसते भी हैं तो आपकी प्रोबेबिलिटी जो है वो निकलने की बहुत ज्यादा होगी। इसमें आप डरेंगे नहीं कि फंडामेंटल्स क्या है, ब्रांड नेम क्या है, क्योंकि ये दोनों ही ब्रांड जाने माने पहचाने नाम हैं। ये देखेंगे ये एक ट्रेंड लाइन है और नीचे देखेंगे ये ट्राइंगल जैसा ट्रेंड बन रहा है। और यहां से देखेंगे ऊपर से पहला रेजिस्टेंस, यहां देखेंगे तो ये पहला रेजिस्टेंस, ये दूसरा रेजिस्टेंस, ये तीसरा रेजिस्टेंस, चौथा रेजिस्टेंस, पांचवा रेजिस्टेंस। अब ये सिक्स टाइम इस लेवल को ब्रेकआउट कर रहा है और सपोर्ट देखेंगे दो टाइम। मतलब एक वॉल पे अगर आप बार बार फोर्स करें तो वो वॉल कमजोर होता है और उसके बाद बहुत जल्दी टूटता है। तो ऑलरेडी इस स्टॉक ने सिक्स अटेम्प्ट कर लिया है। अब यहां से जो ट्रेंड कंटिन्यू होगा वो बड़ा ट्रेंड दिखेगा, एकदम वर्ज ऑफ ब्रेकआउट पे दिख रहा है, ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट पे दिख रहा है। एक बार लाइन चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर टेक्निकली क्या दिख रहा है। यहाँ हमने लाइन चार्ट को ओपन करा। अब ये वाला लेवल देखेंगे, सिंपली देखिए ये वाला लेवल है, पहला यहाँ रहा था, दूसरा, तीसरा, तीन बार हो गया। अब यहाँ से ये निकलता है तो पहला हमारा टारगेट जो है 1790 के आसपास का होगा और दूसरा प्रोबेबिलिटी 2000 भी दिख सकता है। इसकी वीकनेस ये देखेंगे, अगर मैं इसकी वीकनेस की बात करूं तो ये एक ट्रेंड लाइन नीचे से ये एक सपोर्ट दिख रहा है, यानी जब तक ये स्टॉक इस सपोर्ट को यानी 1530 को नहीं तोड़ता है तब तक वीक नहीं है, ये कंसोलिडेट पॉजिटिव जोन है अपसाइड के लिए। तो ये दो ट्रेंडिंग स्टॉक रहा, एच डी एफ सी लाइफ और bajaj finserv.
तीसरा स्टॉक इन्वेस्टमेंट के लिए, और गोल्ड के इंपोर्ट टैक्स जो है वो कम हुए, जिसके कारण बड़ा बेनिफिशरी होएगा, वो है वैभव ग्लोबल। वैभव ग्लोबल के पहले लाइन चार्ट को देखें, ऊपर से स्टॉक, ऊपर के प्राइस से स्टॉक यहाँ देखेंगे तो लगभग लगभग कितना परसेंट नीचे है, लगभग देखेंगे तो 60 परसेंट नीचे है। और ऐसा मेरा मानना है, जब कोई स्टॉक अपने ऊपरी प्राइस से 60 परसेंट नीचे हो, एक कंसोलिडेट रेंज में हो, तो वो स्टॉक बड़ा ट्रेंडिंग माना जाता है। हालांकि इस कंसोलिडेट जोन का ब्रेकआउट तो 480 है फॉर टारगेट ऑफ 840 टू 900, लेकिन ये एकदम बेस है जहां से मल्टीपल सपोर्ट इसने लिया है। तो यहाँ दो टारगेट हमको निकल करके आएगा, पहला लगभग 480 टू 500 रेंज बाउंड ट्रेडिंग के पर्पज से, और दूसरा 900 यहाँ के ब्रेकआउट से। तो बहुत बेस पे है, इसीलिए हमने कहा ये मोमेंटम के बजाय आप इन्वेस्टमेंट के लिए चूज कर सकते हैं। इसको अगर मैं कैंडलस्टिक पैटर्न से भी दिखाऊं और डेली टाइम फ्रेम पे एक बार मैं दिखा देता हूं, चूंकि इन्वेस्टमेंट के पर्पज से है तो एक बार डेली टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो यहाँ ये स्टॉक एक कंसोलिडेट जोन को ब्रेकआउट कर रहा है। यहाँ देखेंगे तो ये पूरा कंसोलिडेट जोन को ब्रेकआउट कर रहा है और मीडियम टर्म में भी प्रोबेबिलिटी है कि 390 से लेकर के 440 तक का पहला टारगेट और ये दूसरा टारगेट। और व्यूज कब इनवैलिड होगा, 330 के नीचे। ये तो डेली टाइम फ्रेम पे कह रहा हूं, लेकिन इन्वेस्टमेंट के पर्पज से ये जब तक 300 के नीचे नहीं जाता है ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है। तो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.